तो बहुत ही बहुत स्वागत है तो दोस्तों आज हम बात करने जा रहें अजे देवगन और बाबा जी हंसराज रगवनशी दो ऐसे नाम जो कि I think आप लोगों को अलग अलग दिखाई देते हैं लेकिन हैं तो वो इनसानी अगर मैं बात करूँ बाबा जी हंसराज रगवनशी या अजे देवगन की तो अजे देवगन बॉलिवूड इंडस्ट्री के सुपर स्टार कहे जाते हैं उनका काम अलग है उनकी इंडस्ट्री बॉलिवूड है जो कि ऐसी बॉलिवूड I think आप सालों से देखते आ रहे हैं और बहुत टाइम से उन्हें बहुत प्यार दिया है और बहुत लोगों का पूछना या सोचना ये होता है कि लोग व्यूस क्यों नहीं देते हैं या लोगों का ये बात होती है कि जैसे कि आप लोग बाबा जी हंसराज रगवनशी को जानते होंगे आप लोगों ने उनका मेरा भोला है भंडारी सॉंग सुना होगा जो कि कुछ इस तरह से गया था कुछ इस तरह का सॉंग आया था और वाकई में मज़ा आ गया था लोगों को और इस सॉंग से पहले भी कुछ गाने गाया थे उन्होंने इतने मिलियंस नहीं देखे होंगे लोगोंने तो कुछ अच्छी चीज़े होती है कुछ अच्छे गाने होते हैं जिनको पहचान मिलने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है और इंडस्ट्री में अगर देखा जाए काम बहुत मतलब दिल से जो करते हैं बंदे आज तक इंडस्ट्री में बने हुए हैं जैसे कि शारुक खान को आप देख लिजए आप सल्मान खान को देख लिजए आप अमताब बच्चन को देख लिजए मतलब जिनोंने आज तक बॉलिवूड इंडस्ट्री को अपनी एक्टिंग का लोहा माना है और वो आज भी इंडस्ट्री में बने हुए है लोगों का पूछना ये होता है कि ये सॉंग ये कमाया तो ये भी उस कम क्यों हुए अगर आप लोगों को उसमें काम अच्छा दिखाई देया है सॉंग अच्छा है और पुट अच्छा है लेकिन कभी कभी मेहनत भी रंग नहीं लाती क्योंकि कुछ मेहनत पे शायद लोगों की नजर नहीं जा पाती या कुछ मेहनत आगे चल के हमें दिखाई देती जैसे कि मैं बात करूँ आप लोगों ने बाबा जी हंस रागोंसी का ये सौंग भी सुना होगा एक बाबा जी करके सौंग है और अभी उन्होंने हाली में शमशान सौंग आया और वाकई में मतलब उनके गाने लोग अलगी काटेगरी पसंद कर रहा है और आने वाले टाइम में आई थिंक मैं उनको कॉंग्रेचुलेशन बोलना चाहूंगा और वाकई में एक दमदार जो उनकी आवाज के लोग इतने ज़्यदा फैंस हैं और वाकई में मज़ा आजाता है और थैंक्स बोलना चाहूंगा उन्हें कि वो इतने मतलब अच्छे गाने देते हैं और गाने कौन लिखता है मुझे नहीं पता लेकिन वाकई में जो गाते हैं एक आवाज उनकी जो निकल कर आई मेरा बोला है भंडारी से आई थिंग मिलियन्स दो सो मिलियन्स से ज्यादा लोग देख चुके हैं क्या और कभी अगर रहा तो देखेंगे मिल भी पाएंगे तो आपसे बात करेंगे और अजे दिववन कि अगर मैं बात करूँ तो अजे दिववन इंडिस्ट्री में जैसे कि आप लोग को इतने टाइम से एंटरटेन्मेंट करा रहे हैं वह बॉलिवड की उनकी अलग केटेगरिय है और वो मुतलब हर एरोग के पास अपनी अलग चेतावनी होती है कि उनको अलग अलग different way में movie करनी होती है कभी किसी को period drama movie करनी होती है तो फैंस को पसंद होती है होता है या नहीं अभी जैसे कि गोलमाल के इतने सारे पार्ट्स आ गए तो फ़नी एक्टिंग करने के लिए कभी लविंग मूवी भी करनी पड़ती है सब कुछ करना पड़ता है इंडस्टी में और लोग अलग अलग अक्टर्स को अलग अलग तरह से देखें या अलग अलग फैन फॉलॉइंगो वाटेवर उसका काम देखना चाहिए वाकई में वो कर क्या रहा है और मैं सलूट करता हूँ और सलाम करता हूँ कि यार बहुत मज़ा आता है मनलब की इंडिया में ऐसे भी लोग है जो इतने अच्छे लेवल को एक तरसाते हैं जैसे की ताना जी अंसंग वरियर मूवी आ रही है आप लोग देखोगा और मज़े करना और आने वाले टाइम हम चलते हैं आप सब विदा लेते हैं